तो दोस्तों यह DTS setup box है और यह setup box चलते चलते अचानाक से बंद हो गया और अभी हम इसको चालू करने की कोशिस कर रहे हैं तो यह है कि चालू होने का नाम ही नहीं ले रहा है तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूं कि अगर DTS का setup box चालू नहीं हो रहा है तो इसके पिछे कारण क्या होता है कौन से कंपोनेंट खराब होता है और इस प्राब्लम को आप घर पर कैसे ठीक कर सकते हैं पूरी complete इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं तो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अमर और आप देख रहे हमारे सेट आप बॉक्स चालू होने का नाम नहीं ले रहा है तो दोस्तों सोच रही होंगे कि होसकते भاई आपने तो सप्लाइब करके दिखा देता हूँा यहां पर पाउर सप्लाइब का बल्ब ग्लो कर रहें दोस्तों आपको सिरीज़ बोड में सप्लाई देने के बाद ही ऐसा साउट करके देखने ठीक है तो हाँ पर सप्लाई आ रहा है और इसका सप्लाई जो वोल्टेज है डिसी वोल्टेज वह मदर बोड में जा रहा है मगर हमारे जो सेटप बाक्स है कि चालू हो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि इसका जो प्राब्लम होता है वह पावर सप्लाई से होता है दोस्तों पावर सप्लाई में कई तरह का वोल्टेज आता है जिसमें का 3.3 मोल्ट ऐसा ओल्ट है अगर 3.3 ओल्ट हमारे मदर बोड को ना मिले तो हमारे सेटप बॉक्स नहीं आता है तो हमारा सेटप बॉक्स और नहीं होता तो मैं आपको पहले ओल्टेज के बार में बता दूँ कुछ जो पहला वाला पीन होता है वह पांच ओल्ट का होता है दूसरा वाला पीन ग्राउंड का होता है तीसरा वाला पीन 24 वोल्ट के लिए होता है पांच वाल एक तो यही तीन तीन उल्ट अगर हमारे मधरबोड को न मिले तो जो हुआ नहीं होता दोस्तों तीन ला तीन ओल्ट ना मिलने कि कई करण हो सकते हैं जिसमें का ड्वो में ली सरा हम से आगे डाद नहीं आता तो पहले हम यहां पर द्यूट को चेक करेंगे अगर इसमें ही रहता है तो आहरीश करने के Chinese नहीं रहता है तो है जुँक्तरय आ ह्जा तो आप यह होता है तो सतरके करने के लिए हम बागी का जो कब रहते हैं उसे चेक कर लेते जहां component सही रहता है तो यह जो कपिस्ट्या जो की फुला हुग रहाई उसको हम चेंज करेंगे तो यहां पर हम मैल्ट लें गर ऑ criminal सेटकर देंगे तो करेंगे तो इसके बाद हम क्या करेंगे ढ़ी सेक्षिंट में Bash आप जो डैयोड लका हुआ है उसको आपको साय Detail को चेक करना है दूस्टो मैं आपको बता है वहाह dollar अगर डियुट दोनों की सई रीडीं इसारो। बताता है तो उस कडिशन में डायोज खराब मना जाता है तो हम आपफसाइग डायोड को छेक करने सारो दायोड सही कर रहे है तो आपको इसाई से कंडूटी नहीं बताया दोस्तों मैं आपको बता दाएंक कि पॉर सप्ले में अधिक्तर फाल्ट डायोड में आता है या इस कैपिसिटर में में आता है तो हम क्या करें यह जो सो необходимо NAS निकाल लेंगे और यहां पर दूसरा करपिश्टर लगाएंगे जिससे की ओल्टे जमें प्रॉपर तरीके से मिले लग जाएगा यहां एक हजार यूएफ दस ओल्ट का है तो हमारे पास कोई दूसरा पावर सप्लाई जो की खराब हो चुक है और उसमें इस तरह का यहां पर आपको प्लस मैंने देखकर सही डारेक्शन में ही लगाना है तो चलिए हमें आप पर इसको शॉल्डिंग कर लेते हैं तो दोस्तों इस तरह से हमने यहां पर जो करने की बारी है तो चलिए हम देखते हैं कि यह जो चालू होने का नाम नहीं ले रहाता वाश चालू यहां पर हो चुका है तो दोस्तों इस तरह से आप अपने जो श्राट बॉक्स आ है अगर चालू की तो जो तरीका मैंने आपको बताया उस तरीका से इस प्राबलम को सौल कर सकते हैं तो अगर आब को कोई सलां और सुजा है आपके पास तो आप कमिल करके बता सकते हैं